यूअने यूअने टे समर्थृतर हो जो एत्ते इसारे और लोग ने जो हंदूस्त ने समर्थंते इत्ते कठे होए ने थाकि हिंदूस दे होघे अत्याचार जो बांगलादेश इस वेले अत्याचार हो रहे हाँ और रुक सके उसदे खिलाब अवाज रुट सके पेरे पिछे बैनर लाके लोग खड़े होई ने, हिंदू आते काट गिंटिया दे, अत्याचार बंद करो। ते बांगलादेशता अनल चंडा है। जैसे तरह बंगलादेशी हिंदूस दे अत्याचार हो रहे हैं उसनों लेके लोग की इस वेले उसने विरोध देवीची काठोए ने सर तुसे की कहना चाऊंगे हिंदूआ दे हो रहे अत्याचार दे रोकने चाहिए रोकने चाहिए बहुत सेशुडू समाज है की तड़ा ख्याल है शेख हसीना दी सरकार उत्यगीरी हिंदूस माइनोरिटी इस दे इन्ना अत्याचार हो रहे हैं मंदर तोड़े जा रहे हैं किन्ना गरोश दा देंदर बहुत जारा देखो जी बंगलादेश देवेच साड़ा पार्त काफी साथ दंदर रहे पहले पर ब्रहात ब्रहात करांदेश पाड़के जाके कुट्टिया गया वह बहुत गल्स दा निंदर जो गहां एस चीज़ें निंद्या करते इस तरह देख साथ किन्ने के लोग इस वेले कठे होए ने थे हिंदूस देखते हो रहे अत्याचार नों रोकन लिया और अगेंस्ट बेटियां दा बलातकार हो रहे हैं इस देखते किन्ना का रोश है ता नों इस चीज़ दा देखो रोश तो है पर इसमें कारण यही है कि हमें संग्डित होना पड़ेगा जब तक हम बिखरे रहेंगे चाहे हम गिंती में ज्यादा हैं पर जब तक हम चोटे-चोटे अधरास कर सकता है वह हमें लूट सकता है वह हमाड़े नुप्सान कर सकता है वह हमारे घुरू देख तरश्री आशचु दश महरा जी कहते हैं किसी ने उनको प्रशन किया कि कि मारा श्रीवी हमाई साथ अत्याचार होता है और हमारा अपवान होता है हमारा जी कहते हैं संक्टेथ हो जाओ आप एक हो जाओ इकठे हो जाओ तो कोई कुछ नहीं कर पाएगा इसका मतलब यह है कि हम बाद में सोचते हैं कि जब हमाई साथ ऐसा हो जाता है जो बुरे लोगां वो संसार में कम है और हमारी गिंती ज्यादा है पर बुराई एकदम संक्टित हो जाती है बुरे लोग एकदम इकटे हो जाते हैं और बुराई को फिला देते हैं आज जिरूर होता है कि हम अच्छे लोगों को संक्टित होना चाहिए एक तम इकठे होना चाहिए तो हमाएं कोई भी कुछामारा नहीं विगाड़ पाएगा वहां पर अब इतने सारे लोग एक साथ आकर हरे कृष्णा का नारा लगाकर एक प्रदर्शन कर रहे थे क्या यह समय आगा कि श यह कोई उनका कोई कोई शौक नहीं जब धर्म की रक्षा करने की जुरूरत बढ़ती है तो शाष्टर भी उठाना पड़ता है अभी हमें देखने को मिला है कि पंगाल में पंगाल जिसको माता का ग्रह माना जाता है वहां पर एक बेटी का बलत कारू है उसके बारे में क् जो बेहनें हैं बेटियां माताएं इनके प्रती मातर तो भाव रहने का जो भाव है ये केवल हिंदुना का है मुसलमानों की सबहव हिरनी वह तो वहाँ पर बहन के साथ में विवा करने के लिए तयार हैं तो वहाँ पर जहाँ पर हिंदू गट जाएगा और वहाँ पर ऐसा ही दरश्य सामने आएगा ये भारत में भी हो रहा है यहाँ पर भी इसी परकाज लव जिहाद के कारण से बहुत सारी बहन बेटियों का ऐसा दरश्य देखना पड़ रहा है इसलिए सबसे बड़ी बात यह है कि हिंदू समाज को एक होने की जरूरत है संग्टित होने की जरूरत है वहाँ पर बांगला देश में एक शक्ती बीट है एक शक्ती बीट है धाकेश्षवरी दाकेश्वरी नाम का एक शक्ती भी ढवाम पर क्या आपको लगते हैं कि मंदिरों को भी यहां भारत में शिफ्ट करना चाहिए ऐसा तो होना नहीं चाहिए ऐसा होना चाहिए कि यह सभी भारत के ही एक अंश ही थे और यदि एक कारण यह हो गया कि जहां जहां पर भी हमारा समाज घटा और हंदों की इसी पूट के कारण से ही सब जगब जो टुकडे हैं वह भारत से अलग हो गए चाहिए वह हिंगलाज देविकास्तान पाकिस्तान में रहा हो एडाकेश्वरी माता का जो मंदिर बांगला देश में रहा हो यह है जब देश के टुकडे होंगे इसी तरह से सम अलग होते जाएंगे और यदि भारत का हिंदू इकटा होगा और एकता होगी तो यह सारे जो टुकडे हैं फिर से अकंड भारत का निर्मान करेंगे ऐसा हमारे सबी संगतों का एक समाज को संदेश है कि यह समय आगे है शस्त्र चकंडा बिल्कुल जदी सारे देवी देवता दे एक अच्छ गरंत है तो एक पसे शस्त्र है शस्त्र हो दो चकंडी नोड़ पेंदी है जो तो हलात बंदे है हलात ऐसे बंदे जा रहे हैं जैसी संगाठी दिनी होंगे कट जावांगे बट जावांगे इसलिए साड़े बच्चे आनू साड़े तर्म गरंता दे सामनाथ तेको साड़े गुरु मारा ने किटी पंजावली करवान नी दिती चारे सैब जादेनू कितना मुगला ने अत्या चार कीता असी ओगला पोल दे जा रहे हैं गुर गोविशंग जी ते बचन बोलते जा रहे हैं अभी इन्हाद भी शुवास नी करते जा रहे हैं याद रखना इस जेकर असी सनातनी हिंदू जा जिनने भी साड़े नाल चाहिए सेख कौम हैं बुद्धिश ने जैनी ने जैसी संगठ इतनी हो वांगे तेसी कटे जावां शहस्तर चकंदा यह म कई लोका ने अपने बली देंदे 16 दिन आला अपनी रक्षा कित दिया थे बहुत बहुत मैं तो पहला स्टेटे भी बोले हैं डाकेश्वर देवी मेरे कुछ नोन ने हजारा हिंदू आनू मार देता गया जिन्दा गिला देता गया उत्ते आप मीडिया उत्ते आर्मी अधना ही साधा जम्मु किसमीच हुआ है मेरे दोस्ते डौक्टर गाहुल भान ओ तो शाड़ के आए जिना नाल बीच दिया उनू बता हुं दे ये करदी कठे नहीं हो आप बार-बार कहना कठे जावांगे संगाठी तो ओंगी लोग की मांग कर दे दूसी स्वेले सरकार तो की मांगे दाड़ी पहली मांग साधे उस्टे बांगलादेश से जड़े साधे कटके जी पर जी चाहिए ने महें पिछे विगल कर आई जी का था पता हवे खोड्यों आज बांगलादेश तो लोग इते आके रहरे ने रोहिगा आज इते अपने अधार काड़ बंगे लोग ने जो साथे हिंदू आली खलाफ चल रहे उन पिछे खवर चाल रही जेड़ा बंदया जंगनाद मंदिर दे बेच ठीक है और लंगर खला देटा गया उन्टे खाना ले लंगरा देटा गया किसा देदाल नी होएगा पिश्मीर्च की होया केरज की होया इसलिए नारी सशक्तिगरण वहां पर बिल्कुल खदम हो चुका है इस वक्त बंगलादेश में उनका इतना अपमान किया जा रहे हैं उनको पकड़ पकड़ के घर से निकाल कर लेकर जा रहे हैं इसके उपर आपको कितना रोश है कितना आपके अंदर इस वक्त उग्रत है आप बत जैसी बना दी है अगर इसी कमजोरी के सांचे में धली रहे घ्ली तो इसको बचाने कोई नहीं पिता जा अनको चाहिए cingे उनको घरों के नंदर शस्तर अपैने प्रपर बर neon चंडि चंडी हो और एपतर पकयो जब तुम्हारी असमिता पर बात आई तुम्हारे बच्चों को खीचने लग गए तो किसका इंतजार है फिर पुलिस का इंतजार कौन बाके बचाएगा उस समय तो चंटी बनना ही पड़ेगा और भही धर्म है उस समय खपर पीने खून के यह धर्म है इस वेले पूरुष समुई नहीं बल्कि मात्री शक्ती भी साड़ेनल मौजूद है जो बांगलादेशी हिंदूस दे समर्थन दे विचे इस वेले इत्थे उत्रे ने इस वेले बच्चे वी मौजूद ने जो कि बांगलादेशी हिंदूस दे समर्थन दे विचे इत्थे इस वेले आए ने की नामें दर्ड़ मेरे नम चेतन शर्मा वा ते मैं हिंदूस माज तो बांगरता सब्सक्राइब लोगान तड़व तरव तरवा के मारे जाद रहा है नानू एक गल्त हो रहा वा ते एक कर दे कर देख दे सब्सक्राइब पूरा हिंदूस माज जाज पर अपने पंजाब काफी नियांग भी कठे वे सब्सक्राइब असी चानने है कि ए जड़ा ने बांगलादेश चे पर को पलाया था एह उन हिंदूस तांच अपने इंडिया चना अपलाया जावी तो लुद्याना हैस टेकन और तो ब्रिंग दे चेंज इन दे वर्ड इसलिए लिए लुद्य मुझे पासे बांगलादेशी हिंदूस दे समर्थन दे विच प्रोटेस्ट चालता वैं जिते हिंदूस दे नाल हो रहे अत्याचार नू लाय के लोकी विरोध दे विच उत्रेने ते प्रोटेस्ट चाल रहेने मात्र शक्ति पुरुष युवा बच्चे हर कोई इस्वेल हच्व हिन्दूस दे मंदार तोड़े जारे कि ना रोश आ दांदर की कमरत चाहों कि समर्थन दे चुसकत पहलना अज पूरी दुनिया देख रही है कि कि में बंगलादेश दे विच जो एक हिंदू ने उन्हादे कि में अत्याचार हो रहे है बंगलादेश नू कहने दुनिया दी तीजी सब्टों वड़ा देश है मलब तीजे सब्टों वाद हिंदू जे पूरे दुनिया ज किते ने थे बंगलादेश ने सब्टों जादा पॉपूलेशन अल्या जड़ा देश है हिंदू है उदे खिलाफ आज तरम सुरख्या मंच पंजाब देवलों जो आज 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 देख रहे हैं जिद्धा भी आज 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 देख रहे हैं कि अना ठठा मार्दा इकट पूरे हिंदू जेड़े अज पूरे शेयर देवेच इखटे होए है वो एको एक संदेज जेड़ा पूरी देश जा रहे है कि में जदो हिंदू इकटा होएगा ते जेड़े अद्धान दे कुई त जरन देवी चंदी है तो ते ओना देलोगी हिंदूस देख इना अत्याचार कर रहे हैं कि तानों की कहना चाहूंगे इस गलते हैं देख सकते हैं लुद्याना जैसे महानगर के अंधर विशाल धर्म सभाग आयो जेत हुए है हिंदू समाज इस आक्रोश को लेकर सामने सड़कों पर आया है कि पंगला देश के अंतर भी जो हिंदू भाई है वो हमारे भाई हैं उनके उपर अगर आक्रमन होता है तो हो आक्रमन हमारे उपर है तो आज पूरे देश का पूरे विश्व का हिंदू आक्रोशित है और ये हमारे उपर निकाल कर देखेगा तो उनकी आख नोच ली जाएगी यह हमारी तरफ से चेतावनी है हिंदू समाज की तरफ से कि देश के उपर धरम के उपर हिंदू समाज के उपर गोई शड़ी अंतरागर होता है तो इसको बर्दाश नहीं करेंगे आज हम लोग यहां पर हम कि आज एक हो जाएं धर्म के नाम पर एक हो जाएं करें के यह घंदु हिब हो जाए हपर करेंगे पर हम अब चुप नहीं बैटेंगे अगर आख उठाई जाएगी तो आख निकाल ली जाएगी यह साफ साफ पंश्ट शब्दों में मैं सभी को कहना जाता हूं ताथ यसी देख साफ चैनलों मैं जो बांगलादेश हिंदूस दे नाल होया उसनों लाएक है किनना अक्रोश है यह देखो किस तरह नारे लगाए जारे हिंदूस्दे समर्थन दे में फिच नाली रिप Dünya प्रोटेस ल में तेवारा थि अपडेट्स यह भड़ेण वो खबर टीवी देनाल, कैम्रेमेन बल्लू देनाल, जटिन सौब दिरी रिपोर्ट, तान मात